बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार कोई नई बात नहीं है। विभाजन के पहले से लेकर पाकिस्तानी शासन के उथल पुथल भरे समय के दौरान और बांग्लादेश को स्वतंत्रता मिलने के बाद भी हिंदुओं की संख्या कम होती गई और अत्याचार बढ़ते गए। यह ग्राफ बांग्लादेश में हिंदू आबादी में लगभग 30 परसेंट से घटकर 10 परसेंट तक की गिरावट की एक कठोर वास्तविकता को उजागर करता है। ऐसा क्यों हुआ है? और बांग्लादेश में हिंदुओं के भविष्य के लिए इसका क्या मतलब है? अंत तक देखें बांग्लादेश फाइल्स, ताकि आपकी, हमारी और सबकी आंखें खुले। तो फिर शुरू से शुरू करते हैं। वैदिक काल में हिंदू धर्म की उत्पत्ति। हिंदू धर्म की जड़ें लगभग 1500 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व वैदिक काल तक फैली हुई हैं, जिसके दौरान हिंदू दर्शन के मूलभूत ग्रंथों की रचना की गई थी। जबकि बंगाल, जो अब आधुनिक बांग्लादेश है, का इन ग्रंथों में सीधे तौर पर उल्लेख नहीं किया गया था। वैदिक संस्कृति का प्रभाव धीरे धीरे पूर्व की ओर फैल गया। समय के साथ बंगाल व्यापक सनातन संस्कृति में एकीकृत हो गया, जैसा कि पुरातात्विक निष्कर्षों और भाषाई विकास में देखा गया है। बंगाल पर गुप्त साम्राज्य का प्रभाव। गुप्त साम्राज्य, जिसने लगभग 320 से 550 ईस्वी तक शासन किया, बंगाल में सांस्कृतिक और धार्मिक विकास का एक स्वर्ण युग था। गुप्त शासन के तहत बंगाल भव्य मंदिरों के निर्माण और संस्कृत साहित्य के प्रसार हुआ। गुप्तों ने हिंदू धर्म को बंगाल में प्रमुख धर्म के रूप में स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका प्रभाव धार्मिक वास्तुकला और कला तक फैला हुआ था। गुप्त काल के बाद पाल राजवंश ने इस विरासत को जारी रखा, एक समृद्ध संस्कृति को बढ़ावा दिया जिसमें हिंदू और बौद्ध परंपराओं का मिश्रण था। इस्लाम का आगमन। तेरहवीं शताब्दी के आसपास इस्लाम बंगाल क्षेत्र में, विशेष रूप से पूर्वी बंगाल में आया। इस आगमन को मुख्य रूप से दिल्ली सल्तनत के मुस्लिम शासकों के विस्तार से मदद मिली। इस विस्तार के शुरुआती लोगों में से एक दिल्ली सल्तनत के तहत एक सैन्य जनरल बख्तियार खिलजी था, जिसने 1204 ईस्वी के आसपास बंगाल में अभियानों की एक श्रृंखला शुरू की थी। सेन राजवंश के गढ़ पर खिलजी की जीत ने इस्लाम के प्रसार का मार्ग भी प्रशस्त किया और बंगाल क्षेत्र में हिंदू राजनीतिक प्रभुत्व में गिरावट आई। सोलहवीं शताब्दी में मुगल साम्राज्य ने इस क्षेत्र की इस्लामी पहचान को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। मुगल सम्राटों, विशेष रूप से अकबर और औरंगजेब ने ऐसी नीतियां लागू की जिनमें मदरसों की स्थापना और इस्लामी संस्कृति को बढ़ावा देने के माध्यम से इस्लाम के प्रसार को भी बढ़ावा दिया गया। अठारहवीं शताब्दी में बंगाल के नवाबों में पतनशील मुगल साम्राज्य के तहत अर्धस्वायत्त नेताओं के रूप में बंगाल क्षेत्र पर शासन किया। इस इतिहास को समझना व्यापक सामाजिक राजनीतिक विकास को समझने के लिए महत्वपूर्ण है, जो अंततः बंगाल के विभाजन और आधुनिक बांग्लादेश के निर्माण का कारण बनेगा।
1905 में ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल के पहले विभाजन ने हिंदुओं और मुसलमानों के बीच सांप्रदायिक तनाव पैदा किया। विभाजन का उद्देश्य मुख्य रूप से बंगाल को दो भागों में विभाजित करना था, मुस्लिम बहुल आबादी वाला पूर्वी बंगाल और असम, और हिंदू बहुल आबादी वाला पश्चिम बंगाल। अंग्रेजों ने बंगाल के बड़े आकार के कारण विभाजन को एक प्रशासनिक आवश्यकता के रूप में उचित ठहराया, लेकिन कई भारतीयों ने इसे सांप्रदायिक विभाजन पैदा करने के उद्देश्य से फूट डालो और राज करो रणनीति के रूप में माना। कोलकाता। ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता मुख्य रूप से हिंदुओं के नेतृत्व वाले विभाजन विरोधी आंदोलन का केंद्र बन गई। हिंदू बहुसंख्यकों ने विभाजन का विरोध किया। हालाँकि पूर्वी बंगाल में मुसलमानों ने आमतौर पर विभाजन का समर्थन किया, यह उम्मीद करते हुए कि इससे उन्हें अधिक राजनीतिक प्रभाव मिलेगा। सांप्रदायिक विभाजन के कारण कलकत्ता और आसपास के इलाकों में दंगे हुए। ढाका ने भी सांप्रदायिक तनाव का अनुभव किया। यह शहर विभाजन के लिए मुस्लिम समर्थन का केंद्र बिंदु था, क्योंकि पूर्वी बंगाल के मुसलमानों को लगता था कि नया प्रांत उन्हें बेहतर अवसर और एक मजबूत राजनीतिक आवास प्रदान करेगा। कोमिला। चटगांव डिवीजन के एक कस्बे कोमिला में विभाजन के बाद सांप्रदायिक दंगे हुए। हिंसा हिंदू और मुस्लिम समुदायों के बीच आर्थिक प्रतिस्पर्धा के कारण भड़की थी, जो विभाजन के आसपास राजनीतिक बयानबाजी से और बढ़ गई थी। नोआखाली। सांप्रदायिक हिंसा, हालाँकि नोआखाली दंगे 1946 की घटनाओं से अधिक प्रसिद्ध हैं, इस क्षेत्र में 1905 के विभाजन के दौरान भी सांप्रदायिक तनाव देखा गया था। उन्नीस में बंगाल का दूसरा विभाजन। प्रमुख सांप्रदायिक तनाव दंगे और क्षेत्र। कलकत्ता दंगे 1946। द ग्रेट कलकत्ता किलिंग्स, जिसे डायरेक्ट एक्शन डे दंगों के रूप में भी जाना जाता है, 16 अगस्त 1946 को हुई थी और यह विभाजन का अग्रदूत था। हालाँकि कलकत्ता वर्तमान भारत में है, लेकिन हिंसा ने पूर्वी बंगाल सहित पूरे बंगाल में सांप्रदायिक संबंधों को गहराई से प्रभावित किया। दंगों के परिणामस्वरूप हजारों मौतें हुईं, जिनमें ज्यादातर हिंदू थे, और उन्नीस में विभाजन के साथ होने वाली सामूहिक हिंसा के लिए मंच तैयार किया। नोआखली दंगे 1946। नोआखाली, वर्तमान बांग्लादेश। इन दंगों को नोआखली जिले में हिंदू अल्पसंख्यकों के खिलाफ गंभीर हिंसा द्वारा चिन्हित किया गया था, जिसमें सामूहिक हत्याएं, जबरन धर्मांतरण और अपहरण शामिल थे। यह हिंसा विभाजन की अगुवाई में पूरे बंगाल में सांप्रदायिक अशांति के व्यापक पैटर्न का हिस्सा थी। नोआखाली दंगे उस सांप्रदायिक नफरत का प्रतीक बन गए जिसने बंगाल को जकड़ लिया था। ढाका और चटगांव दंगे उन्नीस सौ सैंतालीस। घटनाएं, जैसे जैसे विभाजन निकट आया, इन शहरों में हिंदुओं और मुसलमानों के बीच तीव्र सांप्रदायिक झड़पें देखी गईं। कई हिंदू इन क्षेत्रों से भागकर पश्चिम बंगाल या भारत के अन्य हिस्सों में चले गए। मैमनसिंह और बारिसल हिंसा उन्नीस सौ सैंतालीस।
मैमनसिंह और बारिसल, वर्तमान बांग्लादेश के क्षेत्र। सांप्रदायिक तनाव बढ़ने के कारण इन क्षेत्रों में हिंदुओं के खिलाफ बड़े पैमाने पर हिंसा हुई। इन क्षेत्रों में हिंसा ने भय और अराजकता के समग्र माहौल में योगदान दिया, जिससे बड़े पैमाने पर हिंदुओं का भारत में पलायन हुआ।
बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के दौरान हिंदुओं की भूमिका। 1971 में बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के दौरान हिंदू समुदाय ने पाकिस्तान से आज़ादी के संघर्ष में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह युद्ध, जो मार्च से दिसंबर 1971 तक चला, व्यापक हिंसा और 20वीं सदी के सबसे भीषण नरसंहारों में से एक था। हिंदू, जो बंगाली आबादी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा थे, पाकिस्तानी सेना और उनके स्थानीय सहयोगियों, विशेष रूप से रजाकार, अल बद्र और अल-शम्स मिलिशिया द्वारा असमान रूप से लक्षित थे। पाकिस्तानी सेना ने हिंदू आबादी को भारत और स्वतंत्रता आंदोलन के प्रति सहानुभूति रखने वाला माना और इस प्रकार उन्हें विशेष रूप से क्रूर व्यवहार के लिए चुना गया। हिंदू समुदाय के लिए परिणाम गंभीर थे। 25 मार्च 1971 को शुरू हुए पाकिस्तानी सेना के ऑपरेशन सर्चलाइट ने पूर्वी पाकिस्तान में हिंदू पड़ोस, मंदिरों और गांवों को निशाना बनाया। सेना ने स्वतंत्रता आंदोलन को कुचलने और हिंदू आबादी को खत्म करने के इरादे से बड़े पैमाने पर हत्याएँ, बलात्कार और अन्य अत्याचार किए। अनुमान है कि नरसंहार के दौरान मारे गए 20 लाख से 30 लाख लोगों में से एक महत्वपूर्ण बहुमत हिंदू थे। कई लोग अपने घरों से भागने के लिए मजबूर हो गए, लाखों लोगों ने पड़ोसी भारत में शरण ली। पूरे गाँव नष्ट कर दिए गए और अनगिनत महिलाएँ यौन हिंसा का शिकार हुईं। जैसा कि हम बांग्लादेशी हिंदुओं के इतिहास में गहराई से उतरते हैं, पिछली शताब्दी में हुए नाटकीय जनसांख्यिकीय बदलावों को समझना महत्वपूर्ण है। बांग्लादेश में हिंदू आबादी में 1901 से 2022 तक महत्वपूर्ण गिरावट देखी गई है। कुल मिलाकर हिंदुओं का प्रतिशत दशकों से जनसंख्या लगातार घट रही है। 1901 में पूर्वी बंगाल क्षेत्र में हिंदुओं की आबादी लगभग 33 परसेंट थी। हालाँकि उन्नीस में विभाजन के समय तक यह प्रतिशत पहले ही गिरकर लगभग 28 परसेंट हो गया था। उन्नीस सौ इक्यावन से 1961 तक पाकिस्तानी शासन के दौरान गिरावट जारी रही और हिंदू आबादी घटकर 19 परसेंट हो गई। 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद गिरावट का सिलसिला जारी रहा। 1974 तक हिंदू जनसंख्या का केवल 14 परसेंट थे। यह गिरावट नहीं रुकी और 2022 तक हिंदू आबादी मात्र 8 परसेंट रह गई, जो इस समुदाय पर राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक दबावों के दीर्घकालिक प्रभाव को दर्शाता है। बांग्लादेश में हिंदुओं की कहानी स्थायी दर्द और अथक संघर्ष की है, खासकर शेख हसीना के कार्यकाल के दौरान। इस अवधि में इस्लामी कट्टरवाद, क्षेत्रीय अस्थिरता और हिंदू अल्पसंख्यक समुदाय पर लक्षित हमलों की एक श्रृंखला में वृद्धि देखी गई है। क्षेत्र में इस्लामी कट्टरवाद के उदय ने कट्टरपंथी तत्वों को प्रोत्साहित किया है, जिससे हिंदू मंदिरों, घरों और व्यवसायों पर लगातार हमले हो रहे हैं।
अल्पसंख्यकों की सुरक्षा में नई सरकार की भूमिका असंगत रही है। सार्वजनिक आश्वासनों के बावजूद ऐसे अत्याचार होने पर अक्सर जवाबदेही की कमी होती है। न्याय प्रणाली परिणाम देने में विफल रहती है और इन अपराधों के अपराधियों को शायद ही कभी न्याय के कटघरे में लाया जाता है। यह केवल आंकड़ों या पृथक घटनाओं के बारे में नहीं है, यह धार्मिक असहिष्णुता और राजनीतिक अस्थिरता की मानवीय लागत के बारे में है। यह टूटे हुए परिवारों, मलबे में तब्दील हो चुके प्राचीन मंदिरों और एक ऐसे समुदाय के बारे में है जो चुपचाप पीड़ा सहता रहता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें।